पर वो व्यक्ति जो तर्क के साथ है, वो व्यक्ति जो इतिहास के तथ्यों को अपने लिए इस्तेमाल कर सकता है, one who is more powerful and one who has the balance between the power and prosperity. आप समझ रहे हो कि मैं क्या लैंग्वेज यूज कर रहा हूं। और रोमांटिसिज्म मैन मतलब जो रूमानी अंदाज में खोया हुआ है, ठीक है, तो जो इन सब चीजों से निकलकर अपनी दुनिया में है, तो तथ्य उसके ऊपर डाल दिए जाते हैं। तो अब आ जाते हैं कि ये चीजें कहां पर हैं जो मैंने आपको प्रूव की थी। लेट्स स्टार्ट, ठीक है, हम शुरू करते हैं। दो सेगमेंट पे हम आ जाते हैं, ठीक है, और ये वाली क्लास सबको याद होगी। नोट्स हैं तुम लोगों के पास? चलो नोट्स खोलते हैं, ठीक है। तो आ जाते हैं हम लोग, इस पे हम समझते हैं। और हाउ टू रीड हिस्ट्री, ये तो यूट्यूब पे भी क्लास पड़ी हुई है, सबसे पहले प्रूफ के साथ देखते हैं इसको, ठीक है। तो अब चलिए, तो व्हाट इज हिस्ट्री से मैंने शुरू किया था क्लास, याद है? ये नोट्स आपके पास होंगे और ये यूट्यूब पे भी पड़ा हुआ है और ये मेरी क्लास के नोट्स है, उसी का पीडीएफ मैंने सामने निकाल दिया है। तो यहां पर ये दो दिन लेक्चर ये चला था और इसके बाद एससी कार का मैंने जो है वो एक रेफरेंस भी दिया था कि हिस्टोरियन जो होता है वो मछली की दुकान से मछली लेकर आता है, ठीक है, उनका एक बड़ा फेमस स्टेटमेंट है, और वो उसको अपने हिसाब से तथ्यों को पकाता है, ठीक है। यहां से हमारी क्लास शुरू हुई थी। ये नोट्स क्लास के नोट्स हैं एनसीईआरटी के। तो मैंने यहां लिखा था it is a footprint of journey, ठीक है। और एक गाना गाया था, आसमां के नीचे आज अपने पीछे जो है वो निशा बनाते चलें। फिर मैंने कहा था कि जो है ये नजरिया है, how we see the things, हम चीजों को कैसे देखते हैं। तो यहां पे मैंने दो कॉन्सेप्ट दिए थे और अगर आप ऐसे इसमें जो मेरा दो क्लास इस पे बहुत लंबी चौड़ी डिस्कशन हुआ था उसको देखना शुरू करो। ये क्वेश्चन आपने देख लिया ऐसे का, एनसीईआरटी की बात चल रही है। अगर सही तरीके से बच्चों को लिंक किया जाए, ये मेरी क्लास के नोट्स हैं, आपके पास होगा, ठीक है। वहां मैंने बताया था दो तरीके होते हैं, वर्तमान को अतीत के चश्मे से, अतीत को वर्तमान के चश्मे से देखना। दो तरीके से हिस्ट्री को पढ़ा जाता है। लेकिन जो सबसे मजेदार थी जिस पर यह हमारी बात हुई थी वो ये वाली फोटो थी, आपको याद है? ये वाली फोटो जहां पर मैंने बताया था कि ये संस्कृतियों की जानकारी है और संस्कृतियों का टकराव है। इसी को उन्होंने फिलोसफिकल वे में सामने प्रस्तुत कर दिया। जहां मैंने तुम्हें इस फोटो के साथ, यह तो होगा तुम्हारे पास नोट्स होगा ये सारा का सारा, देखते जाओ, अपने नोट्स उठाओ और देखते जाओ। और यहां मैंने बताया था कैसे एक दूसरे के ऊपर ये जो है अपना आधिपत्य स्थापित करने की कोशिश करते हैं। वो जो खोए हुए हैं, जिनकी पावर नहीं, लास्ट में बताया था जिसकी सत्ता होगी वो अपना इतिहास लिखेगा या इतिहास लिखवाएगा, प्रशस्तियों के माध्यम से, चिन्हों के माध्यम से, तलवार के माध्यम से। इसके बारे में बहुत सी बात हुई थी, याद है? हाँ बोला, देखो यहां पे जवाब देते जाओ। ये नोट्स तो होगा ना तुम्हारे पास, ये तो यूट्यूब पे भी क्लास मैंने डाल दी थी, प्रूफ के लिए पड़ी है, उठा के देख लो। और बहुत पहले ये क्लास हुई थी एनसीईआरटी में, ये मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया था।
अभी सिर्फ जो नए बच्चे हैं, जो अभी नए मेरे साथ एनसीईआरटी में जुड़ रहे हैं, वो सिर्फ देखें कि इंपॉर्टेंस क्या है एनसीईआरटी की, नहीं तो मिथ में फंस जाओगे। मेरे साथ तो दो घंटे रहोगे, बाकी तुम बाहर की दुनिया में रहोगे। क्यों मैं ये करता हूं? शुरुआत में मैंने जब किया, बच्चे इतना स्लो क्यों कर रहे हैं, इतना डिस्कशन क्यों कर रहे हैं, अब तुम्हें एक एक क्वेश्चन पता चलेगा डिस्कशन क्यों हो रही है। और मैं तुम्हें एनसीईआरटी के नोट्स दिखाता जाऊंगा, सारी की सारी चीजें, एक एक चीज नोट्स में दिखाऊंगा। आपको यह समझना है कि एनसीईआरटी कितनी इंपॉर्टेंट हो सकती है अगर टीचर उसको ढंग से पढ़ाए। 125 मार्क्स के एस्से की बात कर रहा हूं और विद प्रूफ दे रहा हूं। देखो यहां फिर हमने क्या दिया था, how to read history. याद है वो मेरे स्टूडेंट ने, ये क्लास का एनसीईआरटी का स्टूडेंट, उसने एक फोटो भेजी थी जब उसने प्रभावित हुआ, बोला सर मैं गया और देखिए आपने बताया था कि ये लोग अभी भी सड़कों पे रह रहे हैं, अपने इतिहास के साथ जी रहे हैं। ये उसका चैट है, यहां मैंने रखा था। फिर उसके बाद बताया था कि एनसीईआरटी कैसे हम इतिहास की कई गलतियों को सुधार भी सकते हैं। इतिहास हमें बताता है कि भविष्य में क्या काम नहीं करने चाहिए, भविष्य कैसा होना चाहिए, राइट। मेरी क्लास बाइलिंगुअल चलती है, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम, ठीक है, दोनों में नोट्स मिलते हैं, दोनों में डिस्कशन होता है, कोई दिक्कत नहीं। यहां लैंग्वेज के हम लोग बात नहीं करते हैं, ठीक है, हम लोग लैंग्वेज के बारे में, हम नॉलेज के बेस पे बात करते हैं। लैंग्वेज वाले इंस्टीट्यूट के लिए अलग कहीं तुम्हें जाना पड़ेगा। We discuss on the knowledge, हमारे पास नॉलेज होनी चाहिए। तो पहला हो गया, और कई बच्चों ने मुझे चैट करके भेजा, ये देखिए, ये आपकी एनसीईआरटी की क्लास के चैट्स हैं, ठीक है, ये देखिए, ये जैसे हुआ, ये देखिए बच्चे ने मुझे भेजा, ये उसकी चैट है। Thank you so much sir, आज यूपीएससी मेंस एसे राइटिंग में ये क्वेश्चन आ गया, आपने तमिलनाडु की क्लास में आपने पढ़ाया हुआ है, राइट, यहां पर ये क्वेश्चन आज पेपर में आया हुआ है। ये एनसीईआरटी का स्टूडेंट है जिसने पूरा भेज दिया सर कि सर ये सारे क्वेश्चन मेरे हो रहे हैं एनसीईआरटी की क्लास से, ये सारा का सारा ये मेरा पेपर आ चुका है, राइट। ये पोजीशन है हमारी, ये बच्चों के चैट है, ये एनसीईआरटी का देखिए बच्चा question 1, 12, 15, 17, 18 and 20 OJAANK SIR ने एनसीईआरटी बैच में अच्छे से एक्सप्लेन किया है, ऐसा लग रहा है कि सर ने बताया और मेंस में छप गया, ठीक है। डिस्कशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये स्टूडेंट का मैसेज है, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी की जो डेप्थ है उसको समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है, वाई इट इज इंपॉर्टेंट. अगर हम एनसीईआरटी को इस ढंग से समझ जाएंगे तो चीजें हमारे लिए बहुत आसान हो जाएंगी। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट सेगमेंट। अब आ जाते हैं हम सेकंड हिस्से पे, राइट। ये जीएस पेपर वन है। अब देखिए कि अगर आप सही तरीके से एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो एनसीईआरटी, मैं अभी प्री की बात ही नहीं कर रहा हूं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पे तो मैं बाद में आऊंगा, उसमें तो बहुत लंबी श्रृंखला है, मैं सिर्फ मेंस की बात कर रहा हूं, ठीक है। कि लोग कहते हैं ना, मिथ एक है कि साहब एनसीईआरटी मेंस के लिए काम नहीं करती है, राइट, और सिक्स सेवेंथ एट्थ तो पढ़ना ही नहीं चाहिए।
राइट, ये बहुत लोगों ने कहा होगा। अब आओ देखते हैं प्रूफ। स्पष्ट करें कि मध्यकालीन भारतीय मंदिरों की मूर्तिकला उस दौर के सामाजिक जीवन का प्रतिनिधित्व करती है। जब मैंने तुमसे सबसे पहले ये चीज जब पढ़ाई थी, ठीक है, पहला इसी को, ये पहला क्वेश्चन है जीएस पेपर इसी बार का है। आप में से अभी कई लोगों ने पेपर नहीं देखा होगा मेंस का, बोले सोचे अभी तो हम शुरुआत कर रहे हैं, मेंस देखने की जरूरत क्या है। और यहाँ हमारे यहाँ आपको पता है कि मेंस के क्वेश्चन हम पहले दिन से काम शुरू कर देते हैं अपना। तो स्पष्ट करें मध्यकालीन भारतीय मंदिरों की मूर्तिकला उस दौर के सामाजिक जीवन का प्रतिनिधित्व करती है। अब कहोगे कहां, चलिए अब बताते हैं। याद है ये वाली क्लास, ये क्लास के नोट्स हैं, ठीक है, ये क्लास के नोट्स हैं। आ जाओ, सिंपल हम खोल के इसमें जो है पूरी क्लास के नोट्स ये आपके पास है। मैंने इस पे बहुत डिस्कशन किया था मूर्ति कला पे, वास्तुकला पे, कि कैसे, मतलब कोई हमने ये डिस्कस किया था, अगर याद होगा आप लोगों को, कि कैसे हमें हमारा इतिहास गलत तरीके से पढ़ाया जा रहा है। और यहां पर जब हम लोगों ने डिस्कस किया था, ये देखिए, तो वहां पर एक ये मैंने किया था कि न्यूक्लियाई ऑफ सेटलमेंट पे हमारी बात शुरू हुई थी, ठीक है, न्यूक्लियाई ऑफ सेटलमेंट। और मैंने कहा था इसलिए नई एनसीईआरटी बहुत जरूरी है पढ़ना आपके लिए। तो ये नोट्स तो आपके पास होंगे ही प्रूफ के तौर पे, ये क्लास के नोट्स हैं, ठीक है, ये एनसीईआरटी का नोट्स है, आपके पास ये नोट्स बना भी होगा। तो मैंने उस समय का आर्ट एंड कल्चर, उस समय आपको इस, इस मूर्ति के बारे में बहुत अच्छा बताया था कि कैसे वैक्स किया जाता था, कैसे उस समय की टेक्नोलॉजी थी हमारे पास, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं तो न्यूक्लियाई ऑफ सेटलमेंट पढ़ाया था, पढ़ाया था, तो न्यूक्लियाई ऑफ सेटलमेंट में तुम्हें बताया था कि कैसे जो उस समय के मंदिर हुआ करते थे वो अधिवास, समाज, कल्चर, ये सारा लिखा हुआ है, सोशल और इस तरह की सारी चीजों का सेंटर हुआ करते थे। याद आ रहा है? ये नोट्स तो होगा तुम्हारे पास, ये सब होगा। इसमें एक एक चीज समझाया था कैसे इरिगेशन, एग्रीकल्चर, मूर्तिकला, सभी कुछ चीजें आसपास जो है वो किस रूप में हमारी विकसित हुई थी, है ना। नोट्स उठाओ, नोट्स देखो, प्रूफ देखते जाओ। पहला ही क्वेश्चन, कोई बात नहीं, अगर आप नए स्टूडेंट हो तो कोई घबराने की बात नहीं है। मैं तुम्हें बता रहा हूं कि मेरे नोट्स हैं, ठीक है, ये क्लास के बच्चों के बाद जो पुराने बच्चे वो भी इस क्लास में हैं, अगर देखेंगे उसको तो ये देखेंगे कि पढ़ाया क्या। आप जो नए बच्चे वो ये समझें, उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि वो ये बात को समझें कि इंपॉर्टेंस कितनी ज्यादा है। एक मिथ टूट रहा है कि अगर टीचर समय लेके अच्छे से उसको कवर करा देता है तो प्री छोड़िए मेंस के क्वेश्चन हो सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग जब मेरे साथ पढ़ेंगे तो वो डिस्कशन हम करेंगे, वो चीजें जो हम करेंगे, ठीक है, वो चीजें आपको मिलेंगी। क्लास में ऐसी बहुत सी चीजें होंगी, अभी आप देखते जाओ। यस या नो क्वेश्चन कर सकते हो जो पुराने स्टूडेंट हैं, मैं उनसे जानकारी चाहता हूं, हाँ या ना पहले मुझे बताओ। यस सर हो जाएगा, मेंस के क्वेश्चन की बात कर रहा हूं। और आप एनसीईआरटी आए थे पांच हजार रुपए में एडमिशन लेके कि भैया थोड़ा बहुत प्री वरी निकल जाए, और हमने इतनी डेप्थ में उसको पढ़ाया, इतना ब्रॉड बेस में उसको पढ़ाया कि जो है वो आप उसके साथ जुड़ते चले गए। अभी देखते जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं।
जब ये इकोनॉमिक्स में डिस्कशन हुआ था, औपनिवेशिक भारत की 18वीं शताब्दी के मध्य से क्यों अकाल पड़ने से अचानक वृद्धि देखने को मिलती है, कारण बताएँ। तो यहाँ जब हमारी बात हुई थी कि अंग्रेजों की नीतियाँ क्या रही थी और किस तरह बंगाल फेमाइन की चर्चा हुई थी हमारी, और मैंने आपको एक तस्वीर दिखाई थी जिसमें लोग एकदम उनकी खालें चिपक गई थी, किस तरह से मिसमैनेजमेंट हुआ था और किस तरह से भारतीय कृषि, मैंने आपको बताया था पर कैपिटा इनकम कितनी बर्बाद कर दी गई थी। और जब याद होगा जब जमींदारी की हम लोगों ने बात शुरू की थी कॉर्नवालिस का, तो वहाँ पे मैंने एक चित्र बनाया था, याद है वो क्लास में, कि कैसे बिचौलिए सप्लाई चेन जो है बढ़ती चली गई। और याद हो वो कहानी अगर आप लोगों को याद होगा, मैंने बताया था कैसे अंग्रेज, फिर जमींदार, जमींदार से साहूकार, साहूकार से उसका बिचौलिया, और किस तरह से जो एंड प्रोडक्ट था और जो किसान था वो बुरी तरह से बर्बाद हो गया। फेमाइन से आने से फेमाइन पहले भी आती थी, लेकिन उससे लड़ने की जो उसकी पावर थी वो अंग्रेजों ने क्या कर दिया था, बर्बाद कर दिया था। याद है वो कॉर्नवालिस की कहानी? और उसी के पैरेलल मैंने एक जुडिशियल सिस्टम की कहानी बताई थी सप्लाई चेन में कि किस तरह से न्याय भी बहुत महँगा होता चला गया और ये समस्या आज भी हमारे साथ है। अगला क्वेश्चन हो गया, प्राथमिक चट्टानों की विशेषताओं एवं प्रकारों का वर्णन कीजिए। मतलब मुझे लग रहा है कि ये सबसे इजीएस्ट क्वेश्चन था एग्जाम एग्जैक्टली। अब जरा देखते हैं ये क्वेश्चन मैंने कहां पढ़ाया था, ठीक है। ये है नोट्स, याद आ रहा है? ये देखो मेरी फोटो भी लगी थी इसमें, मैंने आप लोगों को पीडीएफ दिया था, ठीक है। तो एनसीईआरटी, और अभी आप सोच रहे होंगे कि सिक्स सेवन क्लास की एनसीईआरटी का क्या महत्व है। सामने देखो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो, ठीक है, लिख लो, जो नए बच्चे वो भी लिख लें, और यहाँ से समझे कि NCERT why it is very important, और इसकी डेप्थ समझे कि जब डिस्कशन होता है तो टीचर के साथ कैसे चलना होता है। कहता है प्राथमिक चट्टानों की विशेषता एवं प्रकारों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो इसमें कई बच्चे जो है वो परेशान हो गए कि प्राइमरी रॉक्स क्या क्या मतलब होता है, ठीक है। अब जरा नोट्स को देखो ध्यान से, ठीक है, नोट्स को देखो, ये एग्जैक्टली नोट्स होंगे तुम्हारे पास, क्लास में लिखाया था, और यहाँ क्या लिखा था, ये क्या लिखा हुआ है, फिर उसके प्रकार, एग्जाम एग्जैक्टली लाइन, मैं एलडब्ल्यूएमआई नोट, हमारे नोट्स ऐसे होते हैं, ठीक है, हम लोग ज्यादा लंबा चौड़ा हिसाब किताब नहीं तय करते हैं, ठीक है, हम सब एलडब्ल्यूएमआई कम से कम वर्ड में हम पढ़ने के लिए जाते हैं। हाँ जी, एग्जैक्टली आया हुआ है। फिर पूछ रहा है कि उसके प्रकार, ये देखिए, ढाई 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 डिशुम, खत्म, दिखाई पड़ रहा है सामने देखो, ये नोट्स तो है ना तुम्हारे पास, जिन लोगों ने क्लास की है उनके पास ये नोट्स है ना, प्रूफ के साथ बात करते हैं, ठीक है, प्रूफ के साथ, इसलिए मैंने, और मैं अभी इलेवन ट्वेल्थ की बात ही नहीं कर रहा हूँ, है ना, नोट्स खोलो अपने, नोट्स खोल के बात करो, और जो बच्चे जुड़ेंगे वो भी समझे कि इतना इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी, अगर आप सही तरीके से, है ना, देखो आ रहा है मैसेज आ रहा है, देखो सामने है बिल्कुल एग्जैक्टली, ये क्लास के नोट्स हैं, देखो ये दिया था तुम लोगों को पढ़ने के लिए पूरा, इसमें यहाँ तक कि मैंने कहा था कि मैं तुम्हें, जो एनसीईआरटी में नहीं भी है रॉक साइकिल भी कंप्लीटली करा दूँगा। ये वाला चैप्टर है इनसाइड आवर अर्थ, मैंने बताया था मेंस के लिए, ऑप्शनल के लिए इंपॉर्टेंट है, वहाँ आपको पढ़ाया था। एग्जैक्टली तुम्हें मिल रहा है, मिल रहा है? नोट्स अपने उठा के देखो, हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। मतलब जब हमने पढ़ा है तो प्रूफ के साथ उसको देखो कि है, है OJAANK SIR ऐसी बातें तो नहीं कर रहे हैं, कहीं ऐसा कोई घुमा फिरा के कुछ ऐसा बोल दिया। आ जाओ अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये तो हमने उस पर डिस्कस किया था जब ज्योग्राफी न्यू की मैंने पिछली क्लास ली थी, ठीक है, कि मौसम चेतावनियों के लिए रंग संकेतों का चर्चा कर, मैंने कहा था ज्योग्राफी न्यू से क्वेश्चन आते हैं। दक्कन ट्रैप की प्राकृतिक संसाधन संभावना की चर्चा, कई क्लास के बच्चों ने तो आंसर भी लिख के दे दिया, ठीक है। इसी से ही दक्कन ट्रैप आपको बताया था, फिशर इरप्शन हुआ था, ठीक है, और फिशर इरप्शन से अब तो क्लास के बच्चों को याद हो गया होगा, वो रेगुर, काली मिट्टी, उसमें जो है वो मॉइस्चर कंटेनिंग कैपेसिटी, ये सब तो एकदम याद हो गया होगा। और जो है इंडियन ज्योग्राफी में भी ये पढ़ाया गया होगा, पांच लाख स्क्वायर। अब तो हिस्ट्री वालों को ये भी पता हो गया होगा कि दक्कन ही क्यों इंपॉर्टेंट था इतिहास के लिए। अब तो सब क्लियर है। इस पर तो बच्चे ने मुझे आंसर लिख के भी भेज दिया। इसमें आधे ज्यादा पेपर बच्चों ने, एक बच्चा है हमारे यहाँ, उसने तो पूरे के पूरे आंसर लिख के हमें भेज दिए एक एक करके। भारत में पवन ऊर्जा की संभावना का परीक्षण कीजिए, उनके सीमित क्षेत्रीय विस्तार के कारणों को समझाइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख लीजिए। Examine the potential of wind energy in India and explain the reason for their initial spatial spread. ठीक है, भारत में पवन ऊर्जा की संभावना का परीक्षण कीजिए। आप लोग की, आप लोग की कॉपी खुली है? कॉपी खुली हुई है ना, जो मेरे नोट्स हैं। भारत में पवन ऊर्जा की संभावना का परीक्षण कीजिए, उसके सीमित क्षेत्रीय विस्तार के कारणों को समझाइए। ठीक है, दस मार्क्स का क्वेश्चन है। चलिए रेडी।